नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल में। SCHOLARSHIP सत्र 2020-21 के लिए ऑनलाइन शाला दर्पण मॉड्यूल शुरू हो चुका है। यह एक महत्वपूर्ण न्यूज़ है। अब हम आसानी से इस सत्र के लिए छात्र छात्राओं का ऑनलाइन छात्रवृत्ति फॉर्म भर सकते हैं। इसके लिए हमें स्कूल आईडी के द्वारा शाला दर्पण पोर्टल पर लॉगिन होना है। इसके पश्चात हमें स्कीम के ऊपर जाना है। यहाँ पर आप स्कीम देख सकते हो। स्कीम को हमें क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पर तीन ऑप्शन दे रखे हैं। SCHOLARSHIP allotment 2020-21, SCHOLARSHIP final submit या अनलॉक 2020-21, SCHOLARSHIP module user manual 2020-21। सबसे पहले हम SCHOLARSHIP पर क्लिक करते हैं। Scholarship identification with detail and allotment, इसमें कुछ नोट दे रखे हैं, वो हमें पढ़ने चाहिए। शाला दर्पण पर इस पेज पर छात्रवृत्ति मॉड्यूल में विद्यार्थी का IDENTIFICATION करके उसकी निजी सूचना भरें। विद्यार्थी की निजी सूचना भरने के पश्चात उसे नियमित छात्रवृत्ति अलॉट करें। किसी भी विद्यार्थी को छात्रवृत्ति न्यू अलॉटमेंट या री अलॉटमेंट करने के लिए आधार का भरना, जनाधार का ऑथेंटिकेशन, बैंक डिटेल भरना, फैमिली एनुअल इनकम और डॉक्यूमेंट सूची भरना आवश्यक है। पूर्व मैट्रिक छात्रवृत्ति की शाला दर्पण मॉड्यूल पर ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम दिनांक 30 सितंबर 2020 है। दोस्तों, ये सूचनाएं पढ़ने के बाद में हम नीचे देखते हैं, सेशन पहले से दे रखा है, हमें क्लास सेलेक्ट कर लेनी है। जिस भी क्लास के लिए हम छात्रवृत्ति देना चाहते हैं उसको सेलेक्ट करना है और सेक्शन को सेलेक्ट करना है। नीचे आप देखेंगे कि तीन ऑप्शन दे रखे हैं, शो ऑल स्टूडेंट्स, इस पर क्लिक करेंगे तो सभी स्टूडेंट की सूची दिखाएगा। शो ओनली एलिजिबल स्टूडेंट, जो पात्र छात्र छात्राएं हैं उनकी सूची दिखाएगा, और शो ओनली नॉट एलिजिबल या पेंडिंग स्टूडेंट, ऐसे छात्र छात्राएं जो पात्र नहीं हैं या उनका स्टेटस अभी पेंडिंग चल रहा है। तो हम शो ऑल स्टूडेंट पर क्लिक करके देखते हैं। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में आप नीचे देखेंगे कि जितने भी विद्यार्थी हैं सभी का नाम आ चुका है।
संबंधित क्लास से जितने भी बच्चे हैं सबका नाम आ गया। सबसे पहले यहाँ सिलेक्शन दे रखा है, तो हमें सिलेक्शन करना है छात्रवृत्ति के लिए पात्र है या छात्रवृत्ति के लिए अपात्र है या छात्रवृत्ति के लिए आवेदन करना चाहता है या चाह नहीं चाहती है। अगर छात्र आवेदन ही नहीं करना चाहता तब हम इसको तीसरे ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। तो दोस्तों एक हम करके देखते हैं। इसमें हमने सेलेक्ट कर लिया है और SCHOLARSHIP अलॉटेड लास्ट सेशन इसमें नो शो हो रहा है। IDENTIFICATION status ये भी शो नहीं हो रहा है, तो इसको भरने के पश्चात ये शो होने लगेगा। उसके बाद हम देखते हैं शो ओनली एलिजिबल स्टूडेंट, जो पात्र छात्र छात्राएं हैं उनकी सूची देखने के लिए हम इस टैब का उपयोग करेंगे। अभी नो रिकॉर्ड फाउंड है क्योंकि अभी हमने किसी भी छात्रवृत्ति के लिए आवेदन नहीं किया है। ऐसे ही show only not eligible pending status, जो नॉट एलिजिबल हैं पात्र हैं उनकी लिस्ट देखने के लिए यहाँ पर क्लिक करके शो स्टूडेंट करेंगे। अब हम दूसरे टैब में चलते हैं। उसके लिए हमें स्कीम पर क्लिक करना है। इसके बाद SCHOLARSHIP पर क्लिक करना है और SCHOLARSHIP फाइनल सबमिट या अनलॉक यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद में कुछ इस प्रकार का पेज आपके सामने खुलेगा। उसमें कुछ नोट दे रखे हैं, आइए वो पढ़ लेते हैं हम। पूर्व मैट्रिक छात्रवृत्ति भी shala darpan मोड्यूल पर ऑनलाइन आवेदन करने की अंतिम तिथि तीस नौ दो हज़ार बीस है। shala darpan पर छात्रवृत्ति मोड्यूल में एक बार फाइनल सबमिट कंफर्म करने के बाद अन्य विद्यार्थी के नाम जोड़े जा सकते हैं। अगर एक बार आपने फाइनल सबमिट कर दिया उसके बाद भी कोई छात्र आवेदन करना चाहता है तो हम उसका नाम भी जोड़ सकते हैं। विद्यार्थियों की गलत प्रविष्टि हो जाने पर विद्यालय SCHOLARSHIP फाइनल सबमिट पर अनलॉक बटन पर क्लिक कर scholarship final submit unlock page पर नए सिरे से अमाउंट भरें अथवा SCHOLARSHIP अलॉटमेंट पेज पर नई SCHOLARSHIP अलॉट कर विद्यार्थी का आवेदन करें। अगर कोई चीज़ गलत हो जाती है तो हम उसको अनलॉक कर लेंगे छात्रवृत्ति को और फिर दोबारा हमारी प्रविष्टि को सही करके फिर से हम लॉक कर देंगे। नीचे आप देख सकते हैं सेलेक्ट अप्रोप्रिएट एक्शन सेशन दे ही रखा है, तो हमें किस प्रकार की छात्रवृत्ति भरनी है उसके लिए बहुत सारे ऑप्शन दे रखे हैं, आप इनमें से सेलेक्ट कर सकते हो। तो मान लीजिए हम इस ऑप्शन को सेलेक्ट करते हैं और Go पर क्लिक करते हैं।
अभी नो रिकॉर्ड फाउंड बता रहा है क्योंकि हमने अभी किसी भी छात्र के लिए छात्रवृत्ति का आवेदन नहीं किया है, इसलिए फाइनल सबमिट भी नहीं होगा। इसके बाद में हम देखते हैं जो तीसरा टैब था उसमें क्या चीज़ें हैं। इसके लिए वही प्रोसीजर फॉलो करना होगा, स्कीम, SHOLARSHIP और SCHOLARSHIP MODULE यूज़र। इसको डाउनलोड करने के बाद में हमें छात्रवृत्ति किस प्रकार भरनी है, क्या रेट्स रहेंगी, फाइनल सबमिट कैसे करना है, जितनी भी चीज़ें हैं सारी हम पीडीएफ के थ्रू पढ़ सकते हैं। और इस प्रकार आप पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो आप कमेंट कर सकते हैं, यह मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उपलब्ध करवा दूंगा। आइए इसको देखते हैं इसमें क्या-क्या है। वही सारी चीज़ें इसमें दे रखी हैं जो अभी आपको बताया गया है। दोस्तों, इस पीडीएफ को एक बार पूरा पढ़ लेना ताकि आपको प्रत्येक चीज़ आसानी से समझ में आ, आ सके। तो दोस्तों, इस प्रकार आप एक बार इस पीडीएफ को पूरा भर लेंगे, पढ़ लेंगे तो इसमें चित्रों के माध्यम से समझाया गया है कि किस प्रकार ये पूरी प्रक्रिया करनी है। मैं एक और वीडियो छात्रवृत्ति के ऊपर बना दूंगा जिसमें लाइव आपको दिखाया जाएगा कि छात्रवृत्ति किस प्रकार भरनी है। इसलिए आप चैनल से जुड़े रहिए और भी इंफॉर्मेटिव वीडियो चैनल पे आते रहेंगे। एक बार छात्रवृत्ति के दरें देख लेते हैं। एससी के लिए छात्र पचहत्तर रुपये प्रति माह और छात्रा एक सौ एक सौ पच्चीस रुपये प्रति माह। अधिकतम दस माह के लिए होते हैं तो छात्र के लिए सात सौ पचास रुपये हो गए और छात्रा के लिए बारह सौ पचास। ऐसे ही अनुसूचित जनजाति के लिए भी वही रेट है, पचहत्तर छात्र के लिए और छात्रा के लिए एक सौ पच्चीस। इस प्रकार बहुत सारी रेट्स और कौन से छात्र किस प्रकार के पैसों के लिए छात्रवृत्ति के लिए योग्य है, पात्र है, तो हम इस लिस्ट में देख सकते हैं और उसी प्रकार एप्लीकेशन फॉर्म में भी उसको दर्ज करना है।
लास्ट में एक विशेष सूचना दे रखी है दोस्तों, इसको पढ़ लेते हैं एक बार। समस्त पूर्व मैट्रिक छात्रवृत्ति योजनाओं में कक्षावार पात्र विद्यार्थियों के संपूर्ण आवेदन भरने के पश्चात फाइनल सबमिट एवं लॉक करने के पश्चात भी यदि कोई विद्यार्थी आवेदन करने से वंचित रह जाता है तो उसका भी आवेदन किया जा सकता है। यदि किसी विद्यार्थी का आवेदन गलत हो जाने की स्थिति में अनलॉक्ड करके सुधार किया जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, अगर कोई वंचित रह जाता है तो उसको दोबारा भर सकते हैं और कोई त्रुटि हो गई तो हम उसको फिर से अनलॉक करके सुधार करके लॉक कर सकते हैं। गत वर्ष भरे गए आवेदन में अधिकांश सूचनाएँ ऑटोफिल्ड होंगी। इस नवीनीकरण आवेदन में विद्यार्थी से जनाधार नंबर, आधार नंबर, आय घोषणा पत्र के आधार पर सूचनाएँ अपडेट करनी होंगी। यदि पिछली बार भी किसी छात्र छात्रा ने आवेदन भरा है तो उसके लिए हमें सारी चीज़ें अपडेट करने की आवश्यकता नहीं है। जनाधार नंबर, आधार नंबर और आय आय घोषणा पत्र के आधार पर ही हम उसको अपडेट कर देंगे। और डॉक्यूमेंट के लिए सिर्फ हम, हमें उनसे आय प्रमाण पत्र जो लेटेस्ट होगा वो लेना है, बाकी अन्य डॉक्यूमेंट लेने की आवश्यकता नहीं है। नवीन पात्र छात्र छात्रा के लिए हमें सारे डॉक्यूमेंट्स लेने हैं और आय प्रमाण पत्र भी लेटेस्ट लेना है। नए आवेदन में समस्त सूचनाएँ जनाधार नंबर, आधार नंबर, आय घोषणा पत्र, जाति प्रमाण पत्र इत्यादि दस्तावेजों के आधार पर समस्त सूचनाएँ पोर्टल पर अपडेट करनी होंगी और जो भी सूचनाएँ होंगी वो हमें सभी शाला दर्पण पोर्टल पर अपडेट करनी। आइए दोस्तों, अब हम देखते हैं कि किस प्रकार हमें छात्रवृत्ति भरनी है। तो प्रोसेस वही रहेगा, स्कीम पर जाकर SCHOLARSHIP, फिर SCHOLARSHIP अलॉटमेंट। अब हमें क्या करना है, क्लास को यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है, फिर सेक्शन को और शो ऑल स्टूडेंट पर हमें क्लिक करना है। अब आप नीचे देखेंगे कि इस क्लास के सभी छात्र और छात्राओं की सूची प्रदर्शित हो रही है, तो आप इनमें सेलेक्ट कर लेंगे कौन पात्र है और कौन अपात्र है। सारी डिटेल्स भरने के बाद में हमें ट्रांसफ़र फॉर अलॉटमेंट पर क्लिक कर देना है। आप देख सकते हैं IDENTIFICATION of student save successfully और हमें क्लोज कर देना है। अब आप नीचे देखेंगे कि जिन भी बच्चों के लिए हमने किया था वो उनकी लिस्ट आ चुकी है। सबसे पहले अपडेट का ऑप्शन है, फिर छात्र की छात्राओं की डिटेल्स है और view scholarship status last session का, इसको आप देख भी सकते हो व्यू पर क्लिक करके। Allot view re allotment of previous session scholarship, तो यहाँ से आप री अलॉट कर सकते हो। कक्षा छः के विद्यार्थियों का होगा नहीं, क्योंकि पिछले साल उन्होंने छात्रवृत्ति के लिए भरा नहीं था। Select scholarship for current session, अब आप इसमें से छात्र के लिए जो लागू होती है वो आप इसमें सेलेक्ट कर लेंगे। ये ऑटोमेटिक आ जाएगा क्योंकि आपने प्रपत्र छः, प्रपत्र पाँच और प्रपत्र नौ भर रखा है। यहाँ से सेलेक्ट करने के बाद में हमें अलॉट न्यू पर क्लिक करना है। अभी ये मैसेज दे रखा है कि इसके आधार नंबर और डॉक्यूमेंट्स पेंडिंग है, इसलिए ऑथेंटिक अभी ये हो नहीं सकता है। तो इसके लिए हमें पहले अपडेट करना होगा। आप देख सकते हैं दोस्तों, एक नया पेज खुल गया है। अब हमें सारी चीज़ें इसमें अपडेट करनी होंगी। इसके आधार नंबर और जन आधार, जन आधार आईडी, राशन कार्ड और सारी चीज़ें भरने के बाद में हम इसको अपडेट कर देंगे। और बैंक की डिटेल है वो जन आधार से लिंक है, उसकी सारी डिटेल आ जाएंगी। और नीचे ये डॉक्यूमेंट्स हैं, जो भी डॉक्यूमेंट्स हैं उस पर क्लिक, उस पर टिक करना है और अपडेट कर देना है। इस प्रकार एनुअल इनकम और ये सारी चीज़ें आ जाएंगी और हमें अपडेट कर देना है। जब आप दोस्तों इसको सारी चीज़ों को अपडेट कर दोगे, उसके पश्चात आप छात्रवृत्ति के लिए अप्लाई कर सकते हो। अभी के लिए इसको कर देते हैं। सारी डिटेल अपडेट करने के बाद में हमें अलॉट न्यू पर क्लिक करना है और छात्रवृत्ति के लिए आवेदन करना है। अगर आप इनमें से इस लिस्ट में से किसी बच्चे का नाम डिलीट करना चाहते हैं, लिस्ट में से हटाना चाहते हैं, तो यहाँ पर एक डिलीट का ऑप्शन दे रखा है, आप यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। मान लीजिए यह छात्र गलती से आ गया इस लिस्ट में और इसको डिलीट करना चाहते हैं, तो यहाँ पर सिंपली क्लिक करेंगे, एक मैसेज आएगा, इसको यस कर देंगे।
फिर एक मैसेज आएगा, क्या आप इस प्रविष्टि को पूर्ण रूप से डिलीट करना चाहते हैं? तो इसको भी यस कर देंगे। तो छात्रवृत्ति जो छात्र है, छात्रवृत्ति की लिस्ट से हट चुका है। तो उसका IDENTIFICATION प्रोसेस हमें फिर से करना पड़ेगा अगर उसको फिर से जोड़ना है तो। तो साथियों, इस प्रकार हम प्रत्येक कक्षा के जो भी पात्र छात्रवृत्ति के लिए आवेदन करना चाहते हैं, उनका आवेदन ये प्रोसेस फॉलो करके हम पूरा कर सकते हैं। और इसे को कार्य को करने से पहले जो पीडीएफ है उसको एक बार हम ध्यानपूर्वक पढ़ लेंगे तो हमें सारी डिटेल्स का पता लग जाएगा। जब मैं अपने विद्यालय के आवेदन करूँगा तो एक लाइव वीडियो बनाऊँगा जिसमें और भी आप डिटेल से वीडियो देख सकते हो और छात्रवृत्ति की पूरी प्रोसेस को समझ सकते हो। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों। छात्रवृत्ति से संबंधित कोई समस्या आती है तो आप कमेंट कर सकते हैं, आपकी समस्या का निदान किया जाएगा।